अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, कैसे हैं आप सब? और आज का जो व्लॉग है ना बड़ा ही इन्फॉर्मेटिव होने वाला है और ये आप लोगों के एक क्वेश्चन का जवाब है। आप लोगों ने पूछा था कि मेरे जो फेसबुक पेज, मेरा पेज बना हुआ है कि automatic machine ki safai कैसे होती है। मैं एक सब्सक्राइबर है तो उनकी वजह से मैंने डिटेल से आज बनाई है ये वीडियो। automatic machine की डिटेल से अंदर से आप किस तरह सफाई कर सकते हैं इसकी, और इसकी तकरीबन हर पंद्रह दिन के बाद इसी तरीके से सफाई ज़रूरी है। तो ये सबसे पहले मैं आपको दिखाऊँ, ये इस तरीके से ना automatic machine के अंदर ये प्लास्टिक के आप ये समझ लें कि ये आगे से कवर होती है, ये जाली होती है इसके अंदर। और इस तरीके से देखिए इसको हल्का सा प्रेस करना होता है और इस तरीके से इसको बाहर निकाल लेते हैं। और इसको मैं आपको खोल कर इसका तरीका भी दिखाती हूँ साथ साथ। ये जनाब हस्बैंड की मशकूर ख्याल डिटेल में मेरे साथ ये वीडियो बनवाई है। और ये देखिए इस तरीके से खुलता है, ये देखिए ये इस तरीके से इसमें फ़िक्स होता है पहले। और ये वाला जो साइड है ना, ये जिसकी हल्की सी कील से निकली हुई, ये इसके अंदर ये नीचे के साइड पर आ जाएगा और इसमें फ़िक्स हो जाएगा। तो इसके अंदर ना काफ़ी ज़्यादा इस तरह धागे या कोई भी मैल कुचैल या कोई भी चीज़ जो इसके अंदर नहीं जाती वो इसके अंदर आकर मतलब समझने की छलनी का काम करती है और सारी गंदगी वगैरह इसमें आके जमा हो जाती है। तो ये आपको हर हफ्ते इसकी सफाई करनी चाहिए। इसको अंदर खोलेंगे आप तो एक बिल्कुल बारीक सी लेयर उन तमाम चीज़ों की बनी हुई होती है, जिस तरह कोई भी थ्रेड्स वगैरह मतलब कोई भी धागे या कोई भी चीज़ होती है, रुई वगैरह कुछ भी होता है तो वो इसमें आके इस तरह एक बारीक सी लेयर बन जाती है जो आपको निकाल के साफ़ करनी होती है, वरना ये अच्छे तरीके से सफाई नहीं करेगी। तो ये मैं आपको दो तीन तरह मतलब दफ़ा ही खोल के दिखाई। इसको हल्का सा यूँ प्रेस करेंगे और ये निकल जाएगी। तो पहले इसको निकाल लिया है और इसको निकाल कर मैं अभी कर रही हूँ साइड में। और अंदर आपको पानी नज़र आ रहा होगा, ये पानी इस तरीके से इसमें नहीं होता। ये आखिर में जब टब ड्राई करेंगे तो मैं आपको बताऊंगी कि इसको आखिर में टब ड्राई का ऑप्शन लगाकर इसको जब साफ़ कर लेंगे। और उससे पहले जो है ना इसके वो जाली निकालने के बाद ये जो इसका बॉक्स होता है ना, ये होता है इसका सर्फ एडिंग बॉक्स, इसमें सर्फ डाला जाता है। आप कोई भी डिटर्जेंट वगैरह जब डालते हैं तो ये इसके अंदर डाला जाता है। और देखिए ये भी कितना ज़्यादा गंदा हुआ हुआ है और ये इसके अंदर वाले भी देखिए बॉक्स के अंदरूनी जो हिस्सा वो भी कितना गंदा है। तो कोई भी आप डिश मतलब डिश वॉशर जो होता है वो ले लीजिए और इसको ब्रश की मदद से ये देखिए ये टू टाइप्स के ब्रश हैं। और ये वाला जो कहें आप डाई वगैरह करते हैं, एक ये ब्रश है और दूसरा अगर आप ये नहीं है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप जो हैं वो टूथब्रश भी ले सकते हैं और उसकी मदद से इसकी अच्छे तरीके से इस तरीके से सफाई करनी है। और आप इसके अंदर इस तरह करना है पहले कि उस डिश वॉशर को पहले अच्छे तरीके से इस तरह रगड़ रगड़ के इसके अंदर लगा लें और उसको तकरीबन पंद्रह मिनट के लिए छोड़ दें ताकि जो है मैल वगैरह जितनी भी वो नरम हो जाए। और ये जितना भी काम है ना ये बिल्कुल जो हल्का सा नीम गर्म पानी होता है ना उससे कर रहे हैं। और उफ खुदाया आप अंदर हालत देखें कि कितना ज़्यादा गंदा हो रहा है ना ये, तो ये काफ़ी ज़्यादा इसके अंदर से मैल उतरती है। और इसकी जो इस तरह automatic machine ki safai करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। इससे जो मशीन देर पा भी चलती है, काम भी अच्छा करती है और इसकी मेंटेनेंस भी बरकरार रहती है। और ये देखिए इस तरीके से ये ब्रश जो है ना ये साइडों पर भी इसकी काफ़ी ज़्यादा मैल होती है। मैं आपको थोड़ा क्लोज़अप करके दिखाती हूँ। ये देखें कितना ज़्यादा गंदा होता है। तो इसको भी इस तरह ब्रश की मदद से अच्छे तरीके से साफ़ कर लीजिए।
और पानी देखिए आप, ये देखिए अंदर मैं आपको दिखाती हूँ कितना ज़्यादा गंदा पानी निकल रहा है। और साइडों पर भी अच्छे तरीके से ये जो सर्फ, सॉरी, जो डिटर्जेंट वाला या कोई भी आप डिश वॉशर लेते हैं तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि उसके अंदर जो ज़रात नहीं होते हैं ना सर्फ के, तो वो ज़्यादा अच्छा लगता है और मशीन को भी जो वो डैमेज नहीं करता। तो इस तरीके से अभी बॉक्स के अंदर जो है वो पहले ब्रश की मदद से साफ़ करना और उसके बाद कोई भी आप स्कॉच ब्राइट ले लीजिए या कोई भी अगर आपके पास सॉफ्ट सा कपड़ा है तो उसकी मदद से साफ़ कर लीजिए। और आप यकीन करें कि जब मैंने ये स्कॉच ब्राइट दिया था ना, ये बिल्कुल साफ़ सुथरा था, लेकिन इस मशीन का हाल देखें कि इतना गंदा, इसकी वजह से स्कॉच ब्राइट भी गंदा हो गया। अब इस बॉक्स को भी अच्छे तरीके से साफ़ करें, लेकिन इससे पहले मैंने काम किया था कि इन बॉक्सेस को और जो प्लास्टिक की वो जो निकाली थी इसके बॉक्स, उन दोनों को ना मैंने पानी जो थोड़ा सा ज़्यादा गर्म करके उसमें डाल दिया था ताकि इसकी मैल कुचैल जो वो नरम हो जाए। वो मैं आपको दिखाती हूँ, क्योंकि ये तो मैं अभी निकाल के ले आई थी और इसको अब अच्छी तरीके से मियाँ जी जो है साफ़ कर रहे हैं। और ये इस तरीके से हर पंद्रह दिन के बाद मशीन की सफाई करनी चाहिए। अब थोड़ा सा ज़्यादा अरसा हो गया था ना, इसलिए ज़्यादा गंदी होगी। अब ये देखिए माशाल्लाह से अंदर से बिल्कुल ये साफ़ सुथरी होगी और इसका अब ये इसकी जो बॉक्स है, डब्बी, जब जो भी कुछ कह लें, ये अब अच्छी तरीके से साफ़ करना है। क्योंकि देखिए पानी जितना भी साफ़ हो, पाकिस्तान में इतना पानी फ़िल्टर होके नहीं आता, तो ये जो automatic machine है ना, इनकी मेंटेनेंस ज़्यादा रखनी पड़ती है, क्योंकि इसको बिल्कुल साफ़ सुथरा पानी रिक्वायर्ड होता है, जो कि हमारे मुल्क में आप जानते हैं कि अवेलेबल नहीं है। और लेकिन फिर भी ये है कि यहाँ पर पंजाब साइड पे और हमारे लाहौर साइड पे पानी फिर भी काफ़ी ज़्यादा साफ़ है, लेकिन उसके बावजूद भी आप देखें कि इस मशीन की मेंटेनेंस करनी पड़ती है बहुत ज़्यादा। और उसके बाद ये देखिए, ये जो मैंने उतारे थे, ये प्लास्टिक की जो जाली उतारी थी, इसको इस तरह बिल्कुल हॉट पानी के अंदर रख दीजिए। लेकिन देखिए इस पानी को बॉयल नहीं करना। बॉयल इसलिए नहीं करना क्योंकि अगर आप इसको बॉयल करेंगे तो ये देखिए, ये जो ब्लैक सा एक ये प्लास्टिक की चीज़, मतलब आप समझ लें कि प्लास्टिक की बिल्कुल चीज़ है, ये डैमेज हो जाएगी, ख़राब हो जाएगी बिल्कुल। तो बस पानी में इसको हॉट पानी में सिर्फ डिप करके रखना है, इसको बॉयल नहीं करना, वरना ये बिल्कुल डैमेज हो जाएगी। और ये जाली भी बहुत ज़्यादा नाजुक सी होती है। और फिर आपने इसी तरीके से इसको गर्म पानी से निकाल के इस तरह ब्रश की मदद से अच्छे तरीके से साफ़ कर लीजिए। और ये देखें अब जब मैल कुचैल नरम हो गई है, ये देखिए इसका पहला व्यू देखें कितनी ज़्यादा गंदी है। और ये माशाल्लाह से साफ़ होने के बाद जब इसकी ये सारी जो मैल कुचैल उतर गई है और सॉफ्ट भी हो गई है, तो इसको ब्रश की मदद से अच्छे तरीके से साफ़ कर लीजिए, तो ये बिल्कुल साफ़ सुथरी हो जाएंगी। और इस तरह आपकी मशीन जो है ना, automatic machine, वो बिल्कुल साफ़ रहेगी। ये डिटेल से तरीका बताने का मकसद ये था कि हम ख़वातीन को उतना इसके बारे में नहीं पता होता, और इस तरीके से आप लोगों को बताने का मकसद है कि अगर ख़वातीन घर में अकेली हैं या जेंट्स मसरूफ़ हैं तो आप ख़ुद भी ये काम कर सकते हैं। और इसको देखिए और इसको अच्छे तरीके से समझ लीजिए कि किस तरीके से एहतियात को मतलब मलहूज़ खातिर रखिए और इस तरह इसकी सफाई कर लीजिए और ख़ुद भी कर सकते हैं, बड़ा ईज़ी रहता है ये काम।
और ये देखिए सारे के सारे ये जो जालियाँ इसकी सफाई हो चुकी है और बस अब इसको अच्छे से खुला जो पानी है उससे आप वॉश कर लीजिए इसको और उसका सारा मैल कुचैल साफ़ हो जाएगा और ये जालियाँ बिल्कुल साफ़ हो जाएंगी। उससे ये होगा कि कपड़ों में जितनी भी मतलब जो धागे वगैरह कोई भी चीज़ें होती हैं, जब वूल्स वगैरह होती हैं, जिस तरह आप सर्दियाँ आगे आ रही हैं तो जो उसमें वूल्स के जो ज़रात फंस जाते हैं उससे ये ज़्यादा अच्छे तरीके से इसको ये जाली फ़िल्टर करे कर सकेगी और कपड़ों को अच्छे तरीके से वॉश करेगी। अब यहाँ जो ये बॉक्स जो जाली उतारी थी अंदर से इसकी जगह खाली हो गई है और ये देखें कितनी ज़्यादा गंदी, मैं आपको इशारा करके दिखा रही थी ना, ये देखें कितना गंदा हो गया। तो इसको भी इस तरीके से ये देखें, ये ब्रश के ऊपर ये आपने लिक्विड डिश वॉशर लगाना है। डिश वॉशिंग बार जो है, बार तो नहीं है, लिक्विड है। तो इसको इस तरीके से देखें अच्छे तरीके से ब्रश की मदद से साफ़ कर लीजिए। इसको भी मैंने हल्का सा नीम गर्म पानी डाल के पहले अंदर डाला था ताकि ये सॉफ्ट हो जाए। ज़्यादा गर्म पानी नहीं डालना, उससे आपकी automatic machine जो है वो ख़राब हो जाती है। और मशीन में आप ये सोचें कि सर्दियों में कभी automatic machine के अंदर गर्म पानी डाल लें तो कपड़े ज़्यादा अच्छे निकलेंगे, तो ये काम कभी भी मत कीजिए क्योंकि इससे मशीन बिल्कुल ख़राब हो जाएगी। इसके अंदर कुछ ऐसे नाजुक पुर्जा जात होते हैं जो कि गर्म पानी से ख़राब हो जाते हैं। तो इस तरीके से देखें बिल्कुल लाइट सा नीम गर्म पानी लिया है और इसकी जालियों को दोबारा उसको धोने के बाद इसको वॉश कर दिया और अब बाहर से जो भी लगाया था ये लिक्विड उसको भी अब जो हल्का सा ड्राई कोई भी कपड़ा लीजिए उससे इसको साफ़ कर लीजिए तो मशीन आपकी माशाल्लाह से बिल्कुल साफ़ हो जाएगी। और अब जो है ना ये मशीन ये टब ड्राई ऑप्शन पे चल रही है, अब इसका ड्रप जो है वो बिल्कुल अंदर से ड्राई हो जाएगा और मशीन भी अल्हम्दुलिल्लाह मेरी बिल्कुल नीट एंड क्लीन हो गई है और बिल्कुल साफ़ सुथरी मशीन अच्छी लगती है। अंदर से मैं आपको दिखाती हूँ, देखें ये बिल्कुल साफ़ सुथरी हो गई है, बाहर से बस जो है वो थोड़ी सी इसकी सफाई का काम चल रहा है। और ये बिल्कुल जो ड्राई कपड़ा है ना उससे, और इसके जो बटन्स वगैरह ना इसके ऊपर मैंने एक प्लास्टिक की शीट जो कवर की हुई होती है वो मैंने भी उतारी है ताकि इसके अंदर से भी सफाई हो जाए। और वो मैं दोबारा अब जो है वो इस पर स्टिक कर दूँगी ताकि ये इसकी जो बटन्स वगैरह इसके ऊपर पानी ना पड़े, वरना ये ख़राब हो जाती है। तो ये इस तरीके से आपने हर पंद्रह दिन के बाद इसकी सफाई करनी है। और अगर आज का व्लॉग पसंद आया तो इसको चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। और अगर इसके मुतल्लिक कोई भी automatic machine के मुतल्लिक आपका सवाल है तो मुझे बेशक मेरे फेसबुक पे पूछ लीजिए या इंस्टाग्राम पे। तो अगर आपको जवाब मिल गया हो तो इस चैनल को ज़रूर लाइक कीजिए और अब दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।